तो दोस्तों स्वागत है आपका फिर से हमारे इस न्यू वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लेके आए हैं आपके लिए 15 फीट बाय 18 फीट में हमारा हाउस का डिज़ाइन होने वाला है। तो फिर चलिए वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हम home design related video daily लाते रहते हैं। तो फिर चलिए हमारा आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पे फ्रंट एलिवेशन हमारे इस मॉडल का देख रहे हो, आप कहीं से भी यहाँ पे एंटर करते हैं, एंटर करने से पहले आपको यहाँ पे ये थ्री स्टेप्स देखने को मिल जाते हैं। ये थ्री स्टेप्स के बाद आपको ये थ्री फुट का ये स्पेस देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप इजीली अपने इस एरिया को यूटिलाइजेशन कर सकते हैं। सीट आउट टाइप हमने यहाँ पे एरिया दिया गया है और यहाँ पे आप अपना एक्सटीरियर जो सामान रखना है इजीली, छोटा मोटा सामान इजीली यहाँ पे आप रख सकते हो। तो फिर लेफ्ट साइड की बात करते हैं, यहाँ पे लेफ्ट साइड पे आपको सिंगल विंडो वन वेंटिलेटर देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको बाथरूम देखने को मिल जाता है। ये जो विंडो है आप बैक साइड पे भी कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से इस विंडो को रख सकते हैं। और इस टाइप पे यहाँ पे आपको ये किचन का विंडो देखने को मिल जाता है और यहाँ पे राइट साइड पे आपको सिंगल विंडो देखने को मिलने वाला है। तो फिर चलिए इस मॉडल का भी इंटीरियर की बात करते हैं, इंटीरियर डिस्ट्रीब्यूशन की बात करते हैं। हमने साइड में ही हमारा ये मॉडल ओपन स्पेस में बना के रखा है कि किस तरह से आपको ईजिली तरीके से पता चल सके कि हमने ये डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह से किया गया है। तो फिर जैसे स्टार्टिंग में ही आपको दिख रहा है ये 15 फीट होने वाला है और ये जो टोटल हमारा ये डिस्टेंस होने वाला है ये आपको 18 फीट देखने को मिल जाता है। तो फिर जैसे ही आप यहाँ से एंटर करते हैं, एंटर करते हैं 15 फीट बाय ये जो डिस्टेंस होने वाला है 3 फीट, 15 फीट बाय 3 फीट ये आपको देखने को मिल जाता है। ये पैसेज होने वाला है यूटिलाइज करने के लिए आप अपने तरीके से इस एरिया को यूटिलाइज कर सकते हैं। उसके बाद एंटर करते ही आपको ये देखने को मिलने वाला है लिविंग बेडरूम, ये सब कंबाइन है क्योंकि हमारा आज का जो मॉडल का जो स्पेस है वो काफ़ी छोटा होने वाला है। तो फिर इसकी जो लेंथ की बात करते हैं हम, लेंथ जो आपको देखने को मिल जाती है ये आपको ये 14 फीट की देखने को मिल जाती है और इसकी जो यहाँ पे ब्रेथ होने वाली है ये आपको 9 फीट 6 इंच में आपको देखने को मिल जाता है। और उसके बैक साइड पे यहाँ आपको, आपको ये डोर देखने को मिल जाता है। इस डोर से एंटर करते आप आने वाले हैं इस बाथरूम में। इसकी जो साइज होने वाली है वो 5 फीट 2 इंच बाय 4 फीट यहाँ पे आपको देखने को मिलने वाली है। ये हमने कंबाइंड रखा गया है, 5 फीट 2 इंच बाय 4 फीट में आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे ये स्मॉल जो स्पेस देखने को मिल जाता है, यहाँ पे हमने किचन दिया गया है। काफी स्मॉल होने वाला है क्योंकि स्पेस ही हमारी कुछ इस तरह से है। तो फिर इसकी जो साइज होने वाली है वो 8 फीट बाय 4 फीट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। टॉप साइड से आपको फिर से दिखा देता हूँ कि मतलब आपको प्रॉपर तरीके से पता चल सके 15 फीट बाय 3 फीट का आपका एंट्रेंस होने वाला है। उसके बाद 14 फीट बाय 9 फीट 6 इंच में आपको ये कंबाइंड लिविंग बेडरूम होने वाला है। और उसके बाद बैक साइड पे आपको किचन देखने को मिल जाता है। इसके size 8 feet 4 inch by 4 feet देखने को मिल जाता है और बैक साइड पे कॉर्नर पे आपको यहाँ का बाथरूम देखने को मिलने वाला है। तो चलिए अब मैं आपको इसका थ्री डी लुक दिखा देता हूँ। कलर कॉम्बिनेशन था हमारा इंटीरियर किस तरह से आपको देखने को मिल जाता है। तो फिर यहाँ पे जैसे आप देख रहे हैं यहाँ से आपका एंट्रेंस होने वाला है। ये जो डोर होने वाला है 3 फीट बाय 7 फीट का हमने डोर रखा गया है। उसके बाद यहाँ पे ये छज्जा होने वाला है स्मॉल साइज का, काफी उसके बाद एंटर करते ही आपको ये बेडरूम देखने को मिल जाता है। बेडरूम लिविंग ये कंबाइन होने वाला है और इसकी जो साइज़ है वो मैं आपको बता ही दी गई है। और उसके बाद यहाँ पे लेफ्ट साइड पे आपको ये कंबाइंड टॉयलेट बाथरूम देखने को मिल जाता है। इसका जो लुक होने वाला है वो कुछ इस तरह से होने वाला है। और उसके लेफ्ट साइड पे आपको यहाँ पे किचन देखने को मिल जाता है। किचन आप अपने तरीके से यूटिलाइज कर सकते हैं। इसको थोड़ा सा आप इंक्रीज भी कर सकते हैं, ये वाला थ्रो स्पेस थोड़ा सा, तो वो अपना अपने तरीके से यूटिलाइज कर सकते हैं। तो फिर अगर इस मॉडल की कलर कॉम्बिनेशन की बात करें तो हमने हमारे हिसाब से इस मॉडल का कलर कॉम्बिनेशन दिया गया है। शेडो देखिए ये कुछ इस तरह से दिखने वाला है। तो फिर चलिए इस मॉडल की अभी कॉस्टिंग की बात करते हैं। हमारा कैलकुलेटर ओपन कर लेते हैं। जैसे मैंने आपको बताया हमारे जो मॉडल की साइज होने वाली है वो होने वाला है 15 फीट बाय 18 फीट की। तो मतलब हमारा जो टोटल स्क्वायर फीट हो जाता है वो 270 स्क्वायर फीट हो जाता है। तो फिर चलिए इसकी कॉस्टिंग की बात करते हैं। अगर 270 स्क्वायर फीट है और ये जो रेट चालू है अभी, मतलब जो कंस्ट्रक्शन का रेट चालू है मतलब 1400 पर स्क्वायर फीट ये चालू है, मतलब हमारे एरिया के यहाँ पे ये वेरी करता है अलग अलग स्टेट में, अलग अलग स्पेस में। तो फिर चलिए 270 इंटू 1400 करते हैं तो फिर मतलब 3,78,000 के आसपास ये घर का कंस्ट्रक्शन हो सकता है। ये मैं आपको अप्रॉक्स बता रहा हूँ क्योंकि ये हमारे यहाँ पे इतना इसका कंस्ट्रक्शन करने के लिए लग सकता है। आपके यहाँ पे इसका कंस्ट्रक्शन कॉस्ट कम भी हो सकता है और ज़्यादा भी हो सकता है, और ये डिपेंड करता है आप किस तरीके का घर का कंस्ट्रक्शन करने के लिए मटेरियल यूज़ करते हो। तो फिर ये था हमारा आज का मॉडल। और अगर आपको मॉडल और वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ यार बस हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम home design related video daily लाते रहते हैं। और अगर आपको भी किसी मॉडल का डिज़ाइन बनाए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर आपका मॉडल बनाएंगे। तो फिर चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching ShreeV Home Plan.